नीटिंग सीखो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकेन को दबाना ना भूले ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल पहुते हैं हेलो फ्रेंट्स नीटिंग सीखो से मैं सरीता शर्मा आज में आपके लिए सिंगल कलर का यह पैटल लेकर रहाई इस डिजाइन को आप कार्डिगन में बना सकते हैं जैन्ड स्वेटर में इस डिजाइन को बनाने के लिए आपने फंदेले नाइन मल्टीपल प्लस तू एज दे लेने हैं यह इसका राइट साइड है और यह इसका रॉंग साइड है फस्ट रो से हम बनाएंगे बॉर्डर बनाएंगे बॉर्डर बनाने के बाद आप इस डिजाइन को बना सकते हैं फस्ट रो बनाएंगे यह हमारा एज फंदा है इस फंदे को सीधा बना रही हूं मैं आप इस फंदे को उतार सकते धागा अपनी साइड करेंगे और दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे वान और टू फंदे हमने उल्टे बनाने धागे को हम पीछे करेंगे अब यह देखिए यहाँ पर दो फंदे हम सीधे बनाएंगे वान और टू फंदे हम यहाँ पर सीधे बन यहां पर हमारे फंदे हो जाते हैं, वन, टू और त्री फंदे एक में से हमने बनाएं, अब एक फंदा हम यहां पर नॉर्मल सीधा बना लेंगे, यह देखें, फिर रिपीट करेंगे ऐसे, सीधा बनाएंगे, जागे को गुमाएंगे, और इसी में से एक और फंदा बनाएंगे थ्री फंदे हमारे यहाँ पर यह complete हो गए अब दो फंदे हम यहाँ पर सीधे बनाएंगे वान और टू धागा आगे करेंगे टू फंदे हम यहाँ पर उल्टे बनाएंगे वान और टू धागे को पीछे करेंगे फिर रिपीट करेंगे यहां से एक बार फिर देखिए दो फंदे हम सीधे बनाएंगे वान और टू फंदे सीधे बनाएंगे थर्ड वाले फंदे पर इस पर हमने सीधा बनाना है धागे को हम इस तरीके से घुमाएंगे और फिर इसमें से हम फिर सीधा बनाएंगे तो अब यहां पर होगे 1, 2 और 3 फंदे हमने इसमें बनाएं अब यह वाला फंदा हमने सीधा बनाना है फिर देखिए सीधा बनाएंगे इससे निकालेंगे इस धागे को हमने इस तरीके से घुमाना है और फिर इसमें से हम सीधा बनाएंगे फिर दो फंदे हम यहां पर सीधे बनाए फिर धागे को पीछे करेंगे, फिर ऐसी रिपीट करेंगे, दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, फिर एक फंदे में से हम थ्री फंदे बनाएंगे, फिर यहाँ पर यह वन फंद हम सीधा बनाएंगे, फिर यहाँ पर वन में से हम थ्री फंदे बनाएंगे, और इन टू फंदों यह देखिए अब यहाँ पर हमारे दो फंदे यहाँ पर सीधे हैं यहाँ पर इनको हमने सीधा बनाना है वान और यह टू अब देखिए यहाँ पर यह हमने एक फंदे में से वान टू और थ्री फंदे बनाये थे इन तीन फंदों को हमने इस तरीके से उतारना है वान टू औ और थी यह फंदा हमारा बीच में सीधा इस फंदे को भी ऐसे उतारना है यह गए फॉर फाइव सिक्स और सेवन फंदे हमने ऐसे उतारने हैं अब उसके बाद दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं और इस धागे को आपने लूज रखना टाइट नहीं रखना यह देखिए वा दो फंदे यहां पर हम उल्टे बनाएंगे यह देखिए वन और टू फंदे यहां पर हमने उल्टे बनाएं फिर देखिए वान च टू Rechts वगे 6 और शेवन हमने ऐसे उतारने अब इन फंदों को दो फंदे हमारे एक आप करकर नहीं बनाना इसको आपने इस तरीके से ऐसे करना तो यह हमारा धागा जो है खुल जाएगा यह ऐसे करकर तो वन और टू फंदे उल्टे बनाएंगे धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे हम यहां पर सीधे बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और यहाँ पर इसको दो फंदे यहाँ पर 1 और 2 फंदे उल्टे बनाएंगे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे 2nd row को wrong side से इसी तरीके से complete कर लिए 2nd row को हमने complete कर लिया अब बनाएंगे 3rd row right side से यह हमारा edge फंदा है इस फंदे को यहाँ पर मैं सीधा बना रही हूँ दागे को हम आगे करेंगे और 2 फंदे हम यहाँ पर उल्टे बनाएंगे 1 और 2 फंदे यहाँ पर हम उल्टे बनाएंगे दागे को हम पीछे करेंगे अब यह दो फंदे है इन दो फंदों को हम ऐसे ही उतारेंगे यह देखिए और यहाँ पर यह तीन फंदे हमारे 1 यह दे यहाँ पीछे से यह दो फंदे जो हमने उतारे थे इन दोनों फंदों को हमने आगे लाना है और यह वाले फंदे को हमने इस पर लेकर आना है और इस फंदे को अब हम सीधा बनाएंगे बीच वाला यह फंदہ हमारा, इसको हमने सीधा बनाना है यह देखे, अब यह 1, 2 और यह 3 फंदे ऐमारे जो हमने दागा गुमाया था, यह बनाया थे इनको हमने यहाँ पर सीधा बनाना यह देखिया ऐसे और अब यह वाले फंदे को हम निकाल देंगे और यहाँ पर यह दो फंदे हम सीधे बनाएंगे वन और यह टू और इस फंदे को हम इस तरीके से ऐसे ले लेगे फिर धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे और धागा पीछे करेंगे एक बार फिर देखिए रिपीट करेंगे फिर इसको ऐसे ही हमने दो फंदे हमने ऐसे उतारने है अब इन तीन फंदों को हम एक साथ पीछे की साइड से सीधा बना लेंगे ये देखिया से और इनको हम निकाल देंगे अब पीछे की साइड से ये दो फंदे जो हमने बिना बने उतारे थे इनको इधर लेंगे और इस फंदे को हम इस पर ले लेंगे ये देखे ऐसे और अब इन दोनों को हम सीधा बनाएंगे वान और टू अब ये बीच वाला फंदा है हमारा इसको भी हमने सीधा बनाना है ये तीन फंदे हमारे वान टू और ये थ्री देखे वान, टू और थ्री फंदे हैं इन तीन फंदों को यहाँ पर हमने सीध़ बनाना है यह देखिया ऐसे और इसे अब निकाल देंगे अब यह वाला फंदा जो है हमारा इस फंदे को हम यह पर इसको ऐसे पकड़ लेंगे और इन फंदों को हम यहाँ पर हमने सीधे बनाने वाण और यह टू और इनको निकाल देंगे और इस वाले फंदे को हम इस पर डाल देंगे यह देखे ऐसे इसफिर दाला ङाल करेंगे और द Mississippi बनाएंगे फिर दालागा पीछे करेंगे अब बनाएंगे। इस तरीके से पूंपलेट Okay यह देखिए अब बनाएंगे हम 4th row wrong side से 4th row में आपने क्या करना है यह हमारा edge फंदा है इस फंदे को मैं यहाँ पर उल्टा बना रही है अब यहाँ पर आपने यह तीन फंदे यह देखिए एक फंदा हमारा यह वाला है 1 2 और 3 यह 3 फंदे हमने उल्टे बनाएं यहाँ पर और बीच का यह वाला फंदा है इसको हमने ऐसे ही उतारना इसको हमने नहीं बनाना फिर रिपीट करेंगे यह 1 2 और यह 3 फंदे हमने उल्टे बनाने है धागे को हम पीछे करेंगे सीधा बनाएंगे धागे को आगे करेंगे फिर रिपीट करेंगे यह देखिए 1 2 और 3 फं यह उतार ना यह दिखे एक फिर थी फंदे हम उल्टे बनाएंगे वान जुप और यह ठी लिए दागे को हम पीछे पर कशी करेंगे और दो फंदे हम यहाँ पर सीधे बनाएंगे फोर्थ रो को हम इसी तरीके से कंप्लीट कर लिए यह देखे फोर रो में हमारा डिजाइन यह complete हो गया, 4th row को हमने यहां पर complete कर लिया, फिर हम 1st row से फिर repeat करेंगे design को, तो 1st row हम कैसे बनाएंगे, एक बर फिर देखिए यहां पर, यह मेरा edge फंदा है, इस फंदे को मैं यहां पर सीधा बना रही हूं, आप इस फंदे को निकाल सकते हैं, फिर धागा आगे करेंगे ह और 2 फंदे हम यहां पर उल्टे बनाएंगे, 1 और 2, यह देखिए, धागे को हम पीछे करेंगे, मैं जूम करकर आपको दिखा रही हूं, सभी फंदे आपको clear दिखाई देंगे, यह देखिए, अब यह यहां पर बनाएं, अब हमने यहां पर 2 फंदे सीधे बनाने, 1 और 2 यह हमारी 1st row है, यहां से हमने design को start किया था, 2 फंदे मैंने यहां पर सीधे बनाएं, तीसरे फंदे पर हमने यहां देखिए, इस तरीके से ना, 1 यह होगे हमारा 2 और 3, 1 फंदे में से हमने 3 फंदे बनाएं यह देखिए, 1, 2 और 3 फंदे हमने बनाएं, अब यहां पर एक फंदे को हम यहां पर सीधा बनाएंगे, एक फंदे हमने सीधा बनाया, अब फिर ऐसी सीधा बनाएंगे, धागे को हम इस तरीके से घुमाएंगे, और एक फंदे हम फिर सीधा बनाएंगे, एक फंदे में से हमने यहां पर सीधा बनाया, तो देखिए, दो फंदे हमने यह पर सीधे बनाएंगे धागे को हम आगे करेंगे और दो फंदे हम यहां पर उल्टे बना लेंगे फिर सेम रिपीट ऐसे ही करना आपने दो फंदे सीधे यह देखिए दो फंदे सीधे दो के बाद अब इस फंदे पर हमने तीन फंदे बनाने धागे को घुमाएंगे और इसक पुछ वाला फंदा यह हमारा सीधा बनेगा फिर रिपीट करेंगे दो फंदे सीधा धागे को हम घुमाएंगे फिर इसमें से एक फंदा हम और सीधा बनाएंगे और दो फंदे हम फिर इसमें यह सीधे बनाएंगे एक में से हमने तीन बनाए और साइड में दो फंदे हमने स सीधे बना लेंगे यह देखिए तो फस्ट रो जो है हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे वन से लेकर फोर तक आप रोक और रिपीट करते जाएंगे तो आपका फ्रेंट यह डिजाइन बन जाएगा बहुत इजी डिजाइन और देखने में देखिए बहुत ही सुंदर भूलिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद